Eukaryotes prokaryotes से इवॉल्व हुए हैं। Eukaryotes की एवोल्यूशन के लिए हमारे पास दो तरह के नज़रियात हैं। पहला नज़रिया Endosymbiont hypothesis या एंडोसिम्बियोंट थ्योरी है, जबकि दूसरा MembraneinvaginationHypothesis है। Endosymbiont hypothesis या एंडोसिम्बियोंट थ्योरी के मुताबिक एक बहुत बड़े प्रोकैरियोटिक अमीबाइड बैक्टीरिया ने एक छोटे एरोबिक बैक्टीरिया को इंजेस्ट कर लिया और उसको डाइजेस्ट करने के बजाय अपने अंदर ही रहने दिया, यानी उसको अपनी बॉडी में स्टेबलाइज कर लिया। जो एरोबिक बैक्टीरिया था वो उस एनारोबिक प्रोकैरियोट के अंदर सिम्बायोटिकली रहने लगा, यानी इन दोनों के दरमियान सिम्बियोसिस, यानी एक ऐसा ताल्लुक जिसमें दो जानदार कम या लंबे अरसे के लिए इकट्ठे ज़िंदगी गुजारते हैं, उसे सिम्बियोसिस कहते हैं। ये एक सिम्बियोटिक रिलेशनशिप इन दोनों के दरमियान कायम हो गया। चूँकि दूसरा बैक्टीरिया, जिसे आप पैरासाइट भी कह सकते हैं, वो अपने से बड़े बैक्टीरिया जिसे होस्ट कह सकते हैं उसके अंदर रहने लगा। इसी वजह से इस थ्योरी को Endosymbiont theory भी कहते हैं। शुरू में ये इतने ज़्यादा मकबूल नहीं हुई थी क्योंकि इसके मुतल्लिक इतने एविडेंस नहीं थे, तो इस वजह से इसे Endosymbiont hypothesis कहते थे। लेकिन वक्त के साथ साथ जो जो हमें इसके मुतालिक एविडेंस मिले तो अब इसको हम Endosymbiont theory कहते हैं। इस थ्योरी के मुताबिक जो बैक्टीरिया यानी aerobic bacteria prokaryote amoeboid bacteria ने इंजेस्ट किए थे वो उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर तब्दील हो गए। जब माइटोकॉन्ड्रिया बना तो prokaryotes ने जो पहले एनारोब्स थे वो एरोबिक रेस्पिरेशन करने लगे, यानी उनके अंदर जब माइटोकॉन्ड्रिया आई तो हम जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रिया सेलुलर रेस्पिरेशन करवाते हैं, एनर्जी प्रोडक्शन करवाते हैं। जिन जानदारों के पास माइटोकॉन्ड्रिया मौजूद होते हैं वो एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं। इसी तरह से इस माइटोकॉन्ड्रिया रखने वाले अमीबाइड ने कुछ स्पायरोकीट्स जैसे ऑर्गेनिज्म को इंजेस्ट कर लिया। ये स्पायरोकीट्स इसके अंदर फ्लेजेला के अंदर डेवलप हो गए, यानी इनसे एक फ्लेजेला जो एक विप लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे मूवमेंट के लिए कुछ जानदार यूज़ करते हैं, उसमें स्पायरोकीट्स डेवलप हो गए। इसी तरह से जब इस अमीबो फ्लैजिलेट ने कुछ सियानो बैक्टीरिया, जिन्हें ब्लू ग्रीन एल्जी भी कहते हैं, उनकी तरह के ऑर्गेनिजम्स को इंजेस्ट किया तो वो यानी सियानो बैक्टीरिया इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट में डेवलप हो गए। दूसरी थ्योरी, जो दूसरा हाइपोथेसिस हमारे पास Eukaryotes की एवोल्यूशन का है, वो MembraneInvaginationHypothesis है। इस हाइपोथेसिस के मुताबिक प्रोकैरियोटिक सेल ने अपने जेनेटिक मटेरियल को डुप्लीकेट किया। जेनेटिक मटेरियल को डुप्लीकेट करने के बाद प्रोकैरियोटिक सेल की मेम्ब्रेन ने अंदर की जानिब झुकना शुरू किया, यानी उसकी इन्वेजिनेशन स्टार्ट हो गई। प्लाज्मा मेम्ब्रेन की इस इन्वेजिनेशन ने जो जेनेटिक कॉपीज़ सेल के अंदर मौजूद थीं उनको इनक्लोज़ कर लिया, जिसकी वजह से बहुत सी डबल मेम्ब्रेन वाली साख्तें उस सिंगल सेल के अंदर बन गईं। बाद में ये डबल मेम्ब्रेन वाली साख्तें यूकैरियोटिक सेल की माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस और क्लोरोप्लास्ट वगैरह में तब्दील हो गईं।